हेलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि किस तरह से ये जो एंड्रॉयड डिवाइस हमें मिली है मोबाइल, इसके अंदर S B R D Sukanya T D के खाते किस तरह से अकाउंट ओपनिंग की जा सकती है। तो सबसे पहले हमें लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के पश्चात हमें सबसे पहले डे बिगिन करना होगा। डे बिगिन जैसे ही हो जाएगा हमारा, उसके बाद में हमें अकाउंट ओपनिंग के लिए ये जो थर्ड टैब है इस पर जाएंगे। सी बी एस दर्पण का जो थर्ड टैब है, यहाँ देख सकते हो आप Darpan CBS, ये जो थर्ड टैब है इसमें जो पहला ऑप्शन, पहला टैब आपको दिखाई दे रहा है ओपन न्यू अकाउंट, इस ऑप्शन पर हम जाएंगे ओपन न्यू अकाउंट। और यहाँ पे इस तरह से हमें कुछ ये टैब दिखाई देंगे S B R D T D S S A, यानी सुकन्या का अकाउंट यदि खोलना है तो हमें एस एस ए पर क्लिक करना है। तो चलिए आज हम एस एस ए का अकाउंट ओपन करके देखते हैं, यानी सुकन्या समृद्धि का अकाउंट ओपन करके देखते हैं। ठीक वैसे ही ये सारे अकाउंट ओपन होंगे। तो सुकन्या के लिए हमें एस एस ए पर क्लिक करना है। प्रोसीड जो बटन दिखाई दे रहा है इस पर आगे बढ़ेंगे। और यहाँ यदि कस्टमर पहले से अकाउंट होल्ड कर, करता है तो आपको primary C I F I D में उसकी कस्टमर आईडी लिखनी है। सुकन्या के केस में आपको यदि एसओ में आपने पहले फॉर्म जमा कराया और वहाँ से यदि आपको C I F I D मिल गई है तो लिखनी है, नहीं तो इसको ब्लैंक छोड़ के हमें बच्ची का नाम लिखना है। जिस बच्ची का अपन अकाउंट ओपन कर रहे हैं उसका नाम लिखना है, उसकी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है, जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो सेलेक्ट करेंगे। जन्म तिथि उसकी डालने के पश्चात हमें जो नेक्स्ट ऑप्शन दिखाई देगा उसको देखेंगे। Guardian C I F I D, guardian C I F I D में यदि माता पिता के जिसके भी अपन अकाउंट लग, डॉक्यूमेंट लगा रहे हैं उसकी यदि पहले से पोस्ट ऑफिस में खाता है तो उसकी सी I F डाल देंगे। यदि नहीं है तो केवल माता या पिता का जिसके भी आधार और पैन कार्ड लगा रहे हैं, फ़ोटो लगा रहे हैं, उसका नाम लिख के proceed initiate for new account पर क्लिक करेंगे। गार्जियन का नाम और गार्जियन रिलेशन जो भी है, माता है पिता है तो उसका नाम लिख के हमें प्रोसीड करना है। बिना इनके नाम के लिखे हम आगे नहीं बढ़ सकते। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें रेड अंकों में जो है शब्दों में दिखाई दे रहा है।
जैसे हमने यहाँ नाम लिख दिया है, फादर लिख दिया है, उसके बाद में हमें इनिशिएट फॉर न्यू अकाउंट पर क्लिक करना है। यहाँ हमें बच्ची का नाम दिखाई देगा। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। अमाउंट जो भी हमें जमा करनी है, मिनिमम 250 से अकाउंट ओपन होता है, तो जो दो सौ पचास रुपये वो इसमें फिल करेंगे। यदि राशि फिल करने में कोई गलती हो तो बैक बटन पर इस तरह से जाके हम उसको एडिट भी कर सकते हैं। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। प्लीज़ वेट, लोडिंग लिखा आ रहा है, कुछ समय हमें इसमें इंतज़ार करना होगा इस तरह से। उसके बाद आपको ये न्यू स्क्रीन दिखाई देगी, उसमें आपको ऊपर ही ऊपर ट्रांजैक्शन आईडी, डेट वगैरह दिखाई देगी और जो रेफरेंस नंबर है वो दिखाई देगा। आप सिग्नेचर और फ़ोटो पे, पहले फ़ोटो पे क्लिक करके आप कस्टमर का फ़ोटो जो है अकाउंट ओपनिंग फॉर्म से ले लेंगे। उसके बाद सिग्नेचर पर क्लिक करके सिग्नेचर का आप फ़ोटो क्लिक कर लेंगे। स्कैन जो करने का ऑप्शन है उन दोनों में करके आप इस तरह से अकाउंट ओपनिंग कंप्लीट होती है। Thanks for watching. Like, comment, share and subscribe the channel. Complete होने के पश्चात इन दोनों चीज़ों को आप जो ट्रांजैक्शन आईडी है उसको जमा पर्ची पर लिखेंगे और जो भी रेफरेंस नंबर हमें मिला है उसको अकाउंट ओपनिंग फॉर्म पे हमें लिखकर एसओ को भेज देंगे। यदि इसकी डेली ट्रांजैक्शन समरी में जाके हम इसको देख भी सकते हैं कि आज की डेट में हमने जो अकाउंट ओपन किया वो किस तरह हमें यहाँ हिस्ट्री में दिखाई देगा। यदि हम किसी तरह से उसको हिसाब में लेना भूल जाते हैं तो यहाँ ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में जाके उसको उसकी डिटेल हम देख सकते हैं कि हमने जो अकाउंट ओपन किया था कितने रुपए से किया था, क्या उसका ट्रांजैक्शन आईडी थी, रेफरेंस नंबर क्या था। इसी रेफरेंस नंबर और डेट की मदद से हम इस डिवाइस में अकाउंट ओपन हुआ है कि नहीं उसका स्टेटस पता कर सकते हैं। Thanks for watching. Like, comment, share.